मौके पर पहुंची है नई दिल्ली की सांसाथ बांसुरी सुराज मैं क्या जानकारी आपके पास क्या कुछ सूचना आपके पास है अभी इस पूरे गटना होगी मानन ये विधायक दुर्गेश पाठक जी को बार बार ये कंप्लेंट करी जा रही थी कि राजिंदर नगर में जो नाला है इसकी डिसल तिक करवाएं इसकी सफाई करवाएं उन्होंने एक नहीं सुनी और इसीलिए सारा का सारा पानी जो है दो दो फुट पानी तो सडक पे है और कहतें पूरा का पूरा बेस्मेंट इस इंस्टिटूट का पानी से जल्मगन हो गया है कहते हैं याँ पर गोता खोरों को कुदी लगाकर बच्चों को निकालना पड़ रहा है इस वाटर लॉगिंग के कारण कुछ बच्चे एलेक्ट्रक्यूट हो गए हैं और उन्होंने अपने प्राण खो दें यह कितनी कितनी शर्मनाक बात है आम आदमी पार्टी की सरकार की कोई नियत ही नहीं है काम करने की अगर मानिय विधायक दुरगे लुद देने के लिए यह बच्चे यहां पर और आज्पिरेशन देकर आहे इंगे बच्ते पढ़ाई करने आये ते क्या रह जाए गी जिन्हों ने आज बचोंने यहां पर अपनी जान को श्र suffer है exemplo क्ट बच्चों को रागया है काम जारी है याकिन यह नौबत ही क्यों की ये नौबत इसलिए आई है क्योंकि आम आदमी पार्टी की सरकार क्या दिल्ली की जनता के लिए काम करने की नियत ही नहीं है। बीजेपी को भी बताना चाहिए फंदरा साल से उनका कांसलर था ड्रेनेज क्यों नहीं बना एक साल में तो सारे ड्रेनेज नहीं बन सकते दिल्ली के लेकिन फिर भी राजनीती करने की कोई जरूत नहीं है। जो आरोप, प्रैते आरोप का समय नहीं है, बहुत ही दुगत घटना है। और मुझे लगता है राजनीती से उपर उठकर हम सब को मिल कर ऐसे घटना के लिए हम उन सब अधिकारियों पर या जो भी इसका जिम्मेदार है उस पर आक्शन देना चाहिए। झाल झाल